Good morning friends, I am here with a new video. आशा है आप अच्छे होंगे। तो आज मैं नया वीडियो लेकर आया हूं, वो आपके लिए इसलिए लेकर आया हूं कि आज RIE Ajmer में जो वेट लिस्ट कैंडिडेट थे उनकी काउंसलिंग है, तो आपको याद दिलाने के लिए और आपके मूड को फ्रेश करने के लिए। तो दोस्तों आप एक तो चिंता मत करो। कई की बच्चे यूं पूछ रहे हैं कि सर इसमें कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे क्या, इंटरव्यू होगा क्या। देखो ये नॉर्मल प्रोसेस है, आपके जो डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं आप वो अपने पास रखिएगा, आपसे कोई बात पूछी जाए तो आप बता दीजिएगा। मैं कुछ बातें और बता देता हूँ, यूट्यूब पे जो पूछी गई हैं और telegram channel पे भी पूछी गई हैं, वो एक दो आंसर दे देता हूँ। तो फ्रेंड्स पहली बात तो ये है कि आप कागज़ लेके सारे बैठे और ये पूछा गया है कि ये सर नियोक्ता प्रमाण पत्र क्या है। देखो अगर आप नौकरी करते हैं तो आपको जो नौकरी देने वाला है तो वहाँ से आपने नौकरी से आप रिजाइन कर चुके हैं या नहीं कर चुके हैं, तो नियोक्ता प्रमाण पत्र जहां आप सर्विस करते हैं तो वहां का नियोक्ता प्रमाण पत्र होता है। दूसरी बात कि सर यूट्यूब पे पूछा सर ये राजस्थान नहीं telegram channel पे पूछा कि सर ये राजस्थान के राजस्थान से पीटीटी के थ्रू जो एग्जाम देते हैं और बीएड करते हैं वो पूरे इंडिया में मान्य है क्या? हाँ बिल्कुल मान्य है, आप चिंता मत करो। पीटीटी के थ्रू जो जब आप बीएड करते हैं या जो मान्यता प्राप्त कॉलेज है तो उसमें कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। फिर पूछते हैं दीपक जी यूट्यूब पे कि सर ये RIE 2021 की जो CEE होने वाली है तो उसकी एप्लीकेशन कब मांगी जाएंगी? तो मैं आपको बता देता हूं, वो आमतौर पर अप्रैल में मांगी जाती है। इस बार थोड़ा सा लेट हो सकती है, नहीं तो संभावना यही कि अप्रैल में शुरू हो जाएगा, क्योंकि वो काम अलग है और ये एडमिशन प्रोसेस तो अब अजमेर का भी फिनिश हो जाएगा, तो वो काम अलग है, तो वो तो एनसीईआरटी लेती है, तो उसमें कोई टेंशन नहीं होने वाली है। तो अप्रैल में ही मेरे विचार से वो तो एप्लीकेशन आपसे मांगी जाएंगी, है ना। और जून तक उसका रिजल्ट आ जाता है और दस, 10 जुलाई तक तो आ ही जाता है, 10 जुलाई तक रिजल्ट आ ही जाता है पक्का। तो ये सारा काम जल्दी ही हो जाएगा, आप चिंता नहीं करें। अब मैं बता देता हूं दोस्तों, अब इसकी तरफ वीडियो की तरफ आते हैं। आप अभी तैयार हो जाइए। आज आपकी 11 तारीख है, 11 फरवरी है और 10 बजे से आपकी काउंसलिंग है। तो आप अपने लैपटॉप को संभाल लीजिए, कंप्यूटर को संभाल लीजिए, इंटरनेट कनेक्शन को संभाल लीजिए और साथ में जो डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं ये तो उनको आप अपने पास रख लीजिएगा और फ्रेश माइंड से, कोई चिंता मत कीजिए। आपको ऐसा कोई बहुत तगड़ा जीवन मरण का प्रश्न, प्रश्न नहीं होने वाला है। मैं आपको अग्रिम शुभकामनाएं देता हूं। ये, ये जो कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं ये अपने पास रख लीजिएगा, ठीक है। और जो नहीं है उनके तो आप अंडरटेकिंग दे ही चुके हैं, तो उनकी घबराने की कोई बात नहीं। और मैं सोचता हूँ काफ़ी वैकेंसीज हैं, तो आपका नंबर आ जाना चाहिए, और अगर नहीं भी आता तो अगली काउंसलिंग में आ जाएगा। क्यों वेट, वेट लिस्ट उन्होंने पहले से ही बड़ी सारी निकाल दी, तो उसमें से लेते रहेंगे। ओके फ्रेंड्स, अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।